हाय फ्रेंड्स, हमारे चैनल automation fever में आपका स्वागत है। हमने कुछ दिन पहले आपको सिखाया था कि excel की किसी रेंज को मेल की बॉडी पर आप कॉपी करके कैसे पेस्ट करा सकते हैं। पर मोस्टली जब हम मेल में किसी रेंज को ऐड कराते हैं तो एक्चुअल में रेंज हम ऐड नहीं कराते। हम क्या करते हैं, अपनी रेंज को एक पिक्चर में चेंज करते हैं और फिर उस पिक्चर को मेल की बॉडी पर ऐड कराते हैं। आज हम आपको वही सिखाएंगे कि अपनी रेंज को एज ए पिक्चर आप मेल की बॉडी पर कैसे ऐड कर सकते हैं। हमारी इस वीडियो को देखने से पहले आप हमारी वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा जिसमें हमने सिखाया है कि एक रेंज को कॉपी करके हम मेल की बॉडी पर कैसे पेस्ट कराते हैं। अपनी उस वीडियो का लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। थोड़ा टाइम सेव करने के लिए लास्ट वीडियो में हमने जो कोड यूज किया था उसी में चेंजेस करते हैं। सबसे पहले इसके सब्जेक्ट में थोड़ा चेंज कर लेते हैं। यहाँ पर हमने लिखा था copy Excel range to Outlook mail, यहाँ पर हम इसका सब्जेक्ट कर देते हैं copy Excel range as picture to Outlook mail. अब हम अगर यहाँ पर देखें तो हमने सीट वन की सेल बी टू से जो करंट रीजन पर रेंज है उसको कॉपी कराया है। मतलब कि अगर excel की सीट में हम जाए तो ये जो बी टू से लगा के कंट्रोल ए हम प्रेस करें तो ये जो एच ट्वेंटी फाइव तक की रेंज है इसको कॉपी कराया है। और उसके बाद वर्ड एडिटर का यूज करते हुए हमने इस रेंज को मेल की बॉडी पर पेस्ट कराया है। इस बार हमें क्या करना है, रेंज को डायरेक्टली पेस्ट नहीं करना है, उसको एज ए पिक्चर पेस्ट करना है। तो हम तब पेस्ट मेथड का यूज ना करके हम यूज करेंगे पेस्ट एंड फॉर्मेट मेथड का। पेस्ट एंड फॉर्मेट मेथड लिखने के बाद जैसे ही हम एक स्पेस की प्रेस करते हैं ये हमको दिखाता है कि पेस्ट एंड फॉर्मेट मेथड का एक मैंडेटरी पैरामीटर है टाइप नेम से। इसमें हम टाइप देंगे कि पेस्ट करते हुए रेंज को किस फॉर्मेट में हमको पेस्ट करना है। तो जैसे कि हमको एज ए पिक्चर रेंज को मेल की बॉडी पर पेस्ट करना है तो हम यहाँ वैल्यू लेंगे W D chart picture. Save करेंगे फाइल को, एफ फाइव प्रेस करके मैक्रो को रन कराएंगे। सो आप देख सकते हैं इस बार जो हमारी रेंज मेल की बॉडी पर पेस्ट हुई है वो एज ए पिक्चर हुई है और यहाँ पर दिखा रहा है कि आप अपनी पिक्चर को फॉर्मेट कर सकते हैं। और क्योंकि हमारी range as a picture mail की बॉडी पर पेस्ट हुई है तो इसमें हम कुछ भी एडिट नहीं कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। अगर हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए। VBA की फाइल हमने इस वीडियो में यूज की है, इसको हम अपनी वेबसाइट automationfever.com पर अपलोड कर देंगे। आप वहां से इसको डाउनलोड करके प्रैक्टिस कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।